नमस्ते दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel NT India में। और आज हम एक बहुत ही खास बिल के बारे में बात करने वाले हैं जिसे kisanvirodhibill बताया जा रहा है। तो क्या सच में यह एक kisanvirodhibill है? आइए इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। तो दोस्तों, आपने सर चौधरी छोटू राम का तो नाम सुना ही होगा, जो सच में बहुत ही बड़े महान क्रांतिकारी थे, किसानों के हितैषी थे और एक बहुत बड़े समाज सुधारक थे। उन्होंने किसानों के ऊपर एक बात बोली थी जो मुझे सबसे बेस्ट लगती है कि ए मेरे भोले किसान, मेरी दो बातें मान ले, एक तो बोलना सीख ले और दूसरा दुश्मन पहचान ले। इसी बात पर आज मैं आपको एक गरीब किसान की कहानी सुनाता हूँ। एक किसान था जो मंडी में अपना माल फैलाकर एक कोने में हाथ बांधकर बैठा हुआ था और वह गरीब किसान बार-बार मंडी का जो आड़ती होता है उससे विनती करता है कि साहब मेरे माल की बोली लगवा दो। तो आड़ती अकड़ कर कहता है कि रुक जा, देख नहीं रहा कितने लोग लाइन में खड़े हुए हैं। और वह गरीब और भोला किसान फिर से उसी कोने में जाके खड़ा हो जाता है और थोड़ी देर थोड़ी देर बाद आड़ती से आकर फिर कहता है कि साहब अब तो देख लो, मेरा माल काफ़ी देर से बाहर पड़ा हुआ है। फिर वही आड़ती जो आज तक ना कभी खेत में गया, ना उसने कभी फावड़ा चलाया, बड़े घमंड से नाज को पकड़ता है, मुट्ठी में लेता है और कहता है ये तो गीला है, ये तो सी ग्रेड का माल है, अच्छा माल नहीं है। तो बेचारा किसान बोलता है कि साहब जैसा है आपके आगे है। तो आड़ती कहता है कि ठीक है, खरीद तो लूँगा लेकिन पचास रुपये कम दूंगा। तो उस वो जो किसान है वो करे भी तो क्या करे, वो मान जाता है, कहता है कि साहब जैसी आपकी मर्जी, पचास रुपये कम देने हैं तो पचास रुपये कम दे दीजिए। फिर जब आड़ती उसका अनाज तोलता है तो उसे बैठाता है अठारह क्विंटल, जबकि माल होता है पूरा बीस क्विंटल। तो जब इसका किसान विरोध करता है कि ये तो बीस क्विंटल माल था, आपने अठारह क्विंटल कैसे तोल दिया, तो आड़ती उसे धमकाते हुए कहता है कि तेरे आगे तोला है, मैं तेरे अनाज को खा थोड़ी गया हूँ, और अगर पैसे अभी लेगा या बाद में लेगा। तो उसके बाद जो किसान है वो कहता है कि साहब मुझे तो पैसों की बहुत ज़रूरत है, मुझे तो अभी पैसे दे दो। जब आड़ती उसे पैसे देता है तो तीन परसेंट कमीशन का टैक्स, मंडी टैक्स, सफाई टैक्स, तुलाई टैक्स, माल की बोली लगवाने के लिए रिश्वत वो अलग। और जब किसान के हाथ में पैसा आता है तो पंद्रह क्विंटल का, बाकी कहाँ गया? सोचो, आप बताओ बाकी कहाँ जा सकता है? मैं बताता हूँ। जितनी भी राज्यसभा में दंगे, लड़ाई, डब्ल्यू डब्ल्यू की फाइट, हाथापाई और सड़कों पर कांग्रेसी सपोर्टर किसान बनकर kisanbill2020 का जो विरोध कर रहे थे ना, वो सिर्फ उस पाँच क्विंटल गेहूं, उस पाँच क्विंटल माल के लिए ही हो रहा है। पहले बात करते हैं इस kisanbill की कि आखिर यह है क्या और इसका विरोध क्यों हो रहा है। तो मोदी सरकार तीन विधेयक लेके आई थी, जिसमें से पहला था कृषक उत्पाद व्यापार और वाणिज्यिक संवर्धन और सरलीकरण 2020, अब इसमें किसान को अपने उत्पाद को सी पी एम सी यानी मंडी से बाहर बेचने की पूर्ण आज़ादी है। इसमें किसान के पास ये ऑप्शन है कि अगर उसे मंडी का जो एमएसपी होता है, अगर उससे अच्छा दाम बाहर मिल रहा है तो वह उसे बाहर किसी प्राइवेट फर्म को बेच सकता है। यह वैकल्पिक है, अगर वह चाहे तो मंडी में भी बेच सकता है जैसे वो पहले से बेचता आ रहा था। लेकिन अगर मंडी में जाएगा तो उस पर जो मंडी टैक्स है वो लगेगा, लेकिन बाहर बेचेगा तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। दूसरा बिल है किसान अनुबंध विधेयक 2020 यानी farmer agreement of price assurance and farm bill. इस कानून में किसान को अपने होने वाले कृषि उत्पाद को पहले से ही तय दाम पर बेचने के लिए कृषि व्यवसायी फर्मों का, प्रोसेसरों का, विक्रेताओं का, निर्यातक और विक्रेताओं के साथ अनुबंध का पूरा का पूरा हक मिलेगा, सीधा हक मिलेगा। एसेंशियल कमोडिटी बिल 2020 यानी आवश्यक वस्तु संशोधन बिल 2020, इसमें आवश्यक वस्तु जैसे आलू, प्याज, दाल, तिल और कृषि फसल को अब देश में अगर अकाल या आपातकाल की स्थिति नहीं है तो उसका भंडारण करके रखा जा सकता है। इसका लाभ यह होगा कि कृषि क्षेत्र में प्राइवेट निवेश से मूल्यों में स्थिरता आएगी। जबकि इसमें किसान प्राइवेट बेचे या मंडी में, उसका जो एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो बिल्कुल सेफ है, उसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की गई है। अब इससे किसान बिना आड़ती या अफसर के अधीन होकर बेहतर मूल्य पा सकता है। और सबसे बड़ी बात है, इससे कंपटीशन बढ़ेगा प्राइवेट और मंडी वालों के बीच में, जिससे किसान के आगे मनमानी करने वाले जो ये एपीएमसी के अफसर होते हैं इनको सबक भी मिलेगा और किसान अपनी फसल को सर उठाकर भी बेच सकेगा। आपने अक्सर देखा होगा कि एपीएमसी की मनमानी से कई बार महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा खबर मिलती हैं कि जो किसान होते हैं उन्होंने टमाटरों को सड़क पे घेर दिया क्योंकि उनके जो टमाटर हैं वो एक रुपये किलो, दो रुपये किलो बिक रहे हैं। और कई बार आपने ये भी खबरें सुनी होंगी कि इतने क्विंटल प्याज लेके गए हैं और बचा के कितने लाए, एक सौ पंद्रह रुपये, एक सौ बीस रुपये। तो ये सब सिर्फ जो ये एपीएमसी के जो अफसर हैं इनकी वजह से हो रहा है, इनकी मनमानी की वजह से हो रहा है। अगर हम देखें तो अब भी किसानों के हालात कोई ज़्यादा अच्छे नहीं हैं एपीएमसी में रहकर। तो कहीं ना कहीं अगर वो अपना माल, अपनी सब्जियां प्राइवेट फर्म में बेच पाएंगे तो कहीं ना कहीं ऑप्शन बनता है कि उन्हें उसका अच्छा दाम मिल सकता है। किसान अपनी जो फसल है उसको सड़कों पे फेंकें या फिर मंडी में जो एपीएमसी अधिकारी हैं उनके अधीन रहकर सस्ते दामों में बेचें, तो इससे अच्छा है कि कहीं ना कहीं ये ऑप्शन मिलता है किसानों को कि अब वो प्राइवेट फर्म को भी बेच सकते हैं, क्योंकि अगर वो मंडी में बेच रहे हैं तो भी उनकी हालत दिन पे दिन ख़राब होती जा ही रही है। अब दूसरी बात यह है कि आप सोच रहे होंगे कि भाई प्राइवेट वाले क्यों खरीदेंगे। प्राइवेट वाले बिल्कुल खरीद सकते हैं क्योंकि अब उनका स्टॉक कालाबाजारी में नहीं आएगा।
पहले क्या होता कि अगर कोई आदमी इतनी लिमिटेड लिमिट से ज़्यादा कोई भी माल अपनी गोडाउन में रखता था, अगर वो पुलिस या फिर सरकार के रडार में आ जाता था तो उसे कालाबाजारी बोला जाता था। तो अब ये सिस्टम सरकार ने ख़त्म कर दिया है। अब आप चाहें तो कितनी भी चीज़ अपने स्टोर में रख सकते हैं, पर उसके ऊपर भी शायद सरकार ने कोई ना कोई ऐसी कमेटी बनाई होगी जो उन सब के ऊपर निगरानी रख सके कि कितना माल ही रखा जा रहा है, कितना माल नहीं रखा जा रहा है। यह बात कांग्रेस ने अपने 2014 के मैनिफेस्टो में भी कही थी कि हम यह बिल लेके आएंगे। तो अब इसका विरोध क्यों? तो भैया साफ है, जो 370, राम मंदिर और ट्रिपल तलाक जैसे मुद्दों का विरोध कर सकते हैं और लोगों को गुमराह कर सकते हैं, तो किसानों को भड़काना कोई नई बात नहीं है। सरकार ने एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर बदलाव नहीं किया है, पर कांग्रेस और भारतीय किसान यूनियन है वह झूठी अफवाहें उड़ा रहे हैं कि सरकार एमएसपी को ख़त्म कर देगी। बिल्कुल वैसे जैसे सीएए कानून में एनआरसी को घुसाकर दिल्ली को जलवा दिया था, बिल्कुल जबकि सरकार ने एनआरसी की कोई बात ही नहीं की। जिस तरह से सरकार ने अभी एमएस एमएसपी के ऊपर, एमएसपी को ख़त्म करने के ऊपर कोई बात नहीं की है। तो मेरे हिसाब से जो यह कानून है मंडी विरोधी तो हो सकता है, लेकिन किसान विरोधी तो कहीं से भी नहीं है। तो सवाल यह है कि इसका विरोध सिर्फ हरियाणा और Punjab में ही क्यों हो रहा है, क्योंकि किसान तो महाराष्ट्र में भी हैं, बिहार में भी हैं, एमपी में हैं। तो आपको बता दूं, किसानों से ज़्यादा कांग्रेसी सपोर्टर इसका विरोध कर रहे हैं और आम आदमी पार्टी भी इसमें कूद गई है, जबकि दिल्ली में तो किसान ना के बराबर हैं। तो भैया बता दूं, यह सब राजनीति है। Punjab में इलेक्शन है, कांग्रेस को अपनी सत्ता बचानी है इसलिए विरोध कर रहे हैं, अकाली दल को सत्ता पानी है इसलिए विरोध कर रहे हैं, और आम आदमी पार्टी आशा की नज़रों से किसानों का झूठा हितैषी बनकर सीएम का सपना लिए राज्यसभा में तोड़फोड़ कर रही है। और जो बीकेयू है यानी भारतीय किसान यूनियन, वो 2014 में ही अपना समर्थन और अपना ईमान कांग्रेस को दे चुकी है। उसके बाद 2019 में भी सिर्फ इसी बिल के कारण उन्होंने कांग्रेस को अपना समर्थन दिया था। इसमें जो कई एंटी मोदी लोग हैं उन्होंने इसे काफ़ी क्रांतिकारी बताया, जैसे कि योगेंद्र यादव और शिवसेना ने भी इसका समर्थन किया है, जबकि हरियाणा और Punjab के अलावा इसका विरोध कहीं हो भी नहीं रहा। कि अब भी मंडी का रास्ता खुला हुआ है, ना सरकार ने एमएसपी पर कोई रोक लगाई है और ना ही सरकार ने कहा है कि हम ना जो किसान है उसका अनाज नहीं खरीदेंगे। बाकी अब ये है कि जो मंडी अधिकारी हैं उनकी मर्जी नहीं चलेगी, आड़तियों की मर्जी नहीं चलेगी, क्योंकि सरकार ने एक नया रास्ता दिया है जो कि ऑप्शनल है, जिसमें किसान आड़ती के पास नहीं जाकर सीधा कंपनी के पास जाएगा, जिससे उसका जो पाँच क्विंटल माल है, जो पाँच क्विंटल माल था जिसे आड़ती खा जाता था, वो भी बच जाएगा। तो अब आप खुद सोचें कि विपक्ष किसानों के साथ है या साहूकारों के साथ। बाकी अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली है और अगर आप मुझे अब भी देख रहे हैं तो इसका मतलब आप ज़रूर किसानों की परवाह करते हैं और किसानों के बारे में भला सोचना चाहते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और पहली बार अगर मेरे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल सके। जय श्री राम दोस्तों, जय हिंद, जय जवान, जय किसान, वंदे मातरम।